जय श्री राधे कृष्ण साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। बोलो गंगा मैया की जय। आज गंगा अवतरण की पौराणिक और प्रमाणिक कथा लेकर मैं आपके बीच में गंगा दशहरा 16 जून का है। कहा जाता है इस दिन गंगा मैया का अवतरण दिवस है। गंगा मैया पृथ्वी पर प्रकट हुई थी। इसके पीछे क्या कथा है, कैसे प्रकट हुई थी, इस कथा को सुनने का पुण्य है। इस कथा को सुने बिना कहते हैं कोई भी व्रत और पर्व हम करते हैं वो कथा के बिना अधूरा ही माना जाता है। किसी भी पात्र में आप थोड़ा सा गंगा जल लेकर बैठ जाएं या अपने समक्ष रख लें, थोड़ा सा गंगा जल अपने ऊपर छिड़कें और फिर अपने आसपास या अपनी गोदी में जैसे भी यथासंभव हो लेकर आप बैठ जाएं। कथा के पश्चात पुनः गंगा जल को थोड़ा सा अपने ऊपर छिड़कें, आचमन करें, पूरे घर में छिड़कें, जो भी घर में लोग हैं उन सबको उसका सेवन करवा सकते हैं। कहा जाता है इस जीवन दायिनी गंगा मैया के अवतरण की कथा सुनने से जन्म जन्म के पापों का नाश हो जाता है। कथा प्रारंभ करते हैं। एक बार महाराज सगर ने व्यापक यज्ञ किया। उस यज्ञ की रक्षा का भार उनके पौत्र अंशुमान ने संभाला। इंद्र ने सगर से यज्ञ अश्व का अपहरण कर लिया। यह यज्ञ के लिए विघ्न था। परिणामतः अंशुमान ने सगर की साठ हजार प्रजा लेकर अश्व की खोज करना शुरू कर दिया। सारा भूमंडल खोज लिया पर अश्व नहीं मिला। फिर अश्व को पाताल लोक में खोजने के लिए पृथ्वी को खोदा गया। खुदाई पर उन्होंने देखा कि साक्षात भगवान महर्षि कपिल के रूप में तपस्या कर रहे हैं। उन्हीं के पास महाराज सगर का अश्व घास चर रहा है। प्रजा उन्हें देखकर चोर चोर चिल्लाने लगी। महर्षि कपिल की समाधि टूट गई। ज्यों ही महर्षि ने अपने आग्नेय नेत्र खोले, त्यों ही सारी प्रजा भस्म हो गई। इन मृत लोगों के उद्धार के लिए ही महाराज दिलीप के पुत्र भागीरथ ने कठोर तप किया था। भगीरथ के तप से प्रसन्न होकर ब्रह्मा ने उनसे वर मांगने को कहा तो भगीरथ ने गंगा की मांग की। इस पर ब्रह्मा ने कहा, राजन, तुम गंगा का पृथ्वी पर अवतरण तो चाहते हो, परंतु क्या तुमने पृथ्वी से पूछा है कि वह गंगा के भार तथा वेग को संभाल पाएगी? मेरा विचार है कि गंगा के वेग को संभालने की शक्ति केवल भगवान शंकर में है, इसलिए उचित यह होगा कि गंगा का भार एवं वेग संभालने के लिए भगवान शिव का अनुग्रह प्राप्त कर लिया जाए। महाराज भगीरथ ने वैसे ही किया। उनकी कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने गंगा की धारा को अपने कमंडल से छोड़ा। तब भगवान शिव ने गंगा की धारा को अपनी जटाओं में समेटकर जटाएं समेट ली।
इसका परिणाम यह हुआ कि गंगा को जटाओं से बाहर निकलने का पथ ही नहीं मिल सका। अब महाराज भगीरथ को और भी अधिक चिंता हुई। उन्होंने एक बार फिर भगवान शिव की आराधना में घोर तप शुरू किया। तब कहीं भगवान शिव ने गंगा की धारा को मुक्त करने का वरदान दिया। इस प्रकार शिवजी की जटाओं से छूटकर गंगा जी हिमालय की घाटियों में कल कल निनाद करके मैदान की ओर मुड़ी। इस प्रकार भगीरथ पृथ्वी पर गंगा का वर्ण करके बड़े भाग्यशाली हुए। उन्होंने जनमानस को अपने पुण्य से उपकृत कर दिया। युगों युगों तक बहने वाली गंगा की धारा महाराज भगीरथ की कष्टमयी साधना की गाथा कहती है। गंगा प्राणी मात्र को जीवन दान ही नहीं देती, बल्कि मुक्ति भी देती है। इसी कारण भारत तथा विदेशों तक में गंगा की महिमा गाई जाती है। बोलो गंगा मैया की जय। गंगा मैया की इस कथा का नित्य एक इसका अद्भुत प्रयोग ये भी है कि नित्य प्रति यदि आप गंगा जल हाथ में लेकर या अपनी गोदी में रखकर नित्य प्रति आषाढ़ के पूरे महीने में अगर आप गंगा मैया की कथा को सुनते हैं और कथा को सुनने के पश्चात उस गंगा जल का सेवन करते हैं, अपने ऊपर छिड़कते हैं, मोक्ष की प्राप्ति होती है, जन्म जन्म के पाप दूर हो जाते हैं, चित्त जो आपका चित्त है वो शांत हो जाता है, प्रसन्न हो जाता है, क्रोध गुस्सा दूर हो जाता है। इतनी प्रभावशाली है ये गंगा अवतरण की पौराणिक कथा, इसलिए इसे अवश्य सुने। गंगा दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएँ, अनंत शुभकामनाएँ। माता गंगा गंगा मैया की पूजा अर्चना करिए 16 जून को, और इसके विषय में अनेक वीडियो और भी मैं दे दूँगी, लेकिन गंगा जल के महत्व को समझिए। गंगा जल कभी खराब नहीं होता, इस बात का प्रमाण है कि भगवान हमारे आसपास है। बोलो गंगा मैया की जय। आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। आशा करती वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और प्रतिदिन इस कथा को सुनना बिल्कुल मत भूलिए। और कमेंट बॉक्स में जय गंगा मैया जरूर लिखिए। ईश्वर आपकी मदद करे।